नमस्कार दोस्तों, बात करते हैं web series Tinku ki suhaagraat के बारे में। जिस तरह से इस वेब सीरीज का काफ़ी दिनों से इनकी टीजर जो था यूट्यूब पर लॉन्च कर दिया गया था और स्टोरी को देखकर ऐसा लग रहा था कि कुछ जो बिल्कुल अलग देखने को मिलने वाला है और टिंकू जो है अपनी सुहागरात मनाने में कामयाब हो जाएगा। लेकिन आपको बता दें कि जिस तरह से टीजर जो लॉन्च किया गया था, टीजर को देखने के बाद, लॉन्च होने के बाद और वेब सीरीज को देखने के बाद ये लगता है कि इस वेब सीरीज के आपको जो एक और एपिसोड देखने को मिलने वाला है, क्योंकि टिंकू जो है अभी तक वो अपनी सुहागरात मनाने में जो सक्सेस नहीं हुआ नहीं हुआ है। लेकिन दूसरी तरफ यानी कि इस वेब सीरीज जो कि टिंकू की यानी कि भाभी के रोल में इस वेब सीरीज में नजर आई थी सुमन सैनी, इस बार जो अपने काफ़ी हॉट रोमांटिक अंदाज में नजर आ रही है, क्योंकि कहानी में जो है आपके उनके काफ़ी ज़्यादा इंटीमेट सीन देखने को मिलने वाले हैं। लेकिन दूसरी तरफ टिंकू जो है अभी तक भी अधूरा है कहानी में। दोस्तों अगर बात करें बाकी स्टार कास्ट के बारे में तो आपको बिल्कुल सेम देखने को मिलने वाले, यानी कि केवल दसानी जो कि टिंकू की भूमिका में इस वेब सीरीज में नजर आ रहे हैं, और इसके अलावा आपको जो प्राजक्ता दसानी जो कि टिंकू की वाइफ के रोल में और सुमन सैनी जो कि टिंकू की भाभी के रोल में, और इसके अलावा बाकी स्टार कास्ट के बारे में बात किया तो दोस्तों आपको जयंती पंचोली, निशा चौधरी और साथ में साक्षी शर्मा जो नजर आने वाले, जो कि पूनम के किरदार में और इस वेब सीरीज में एंट्री कर रही है। यानी कि इस वेब सीरीज में आपको वो टिंकू के नहीं एक तरह से साले के रोल में और साथ में प्राजक्ता दसानी उनकी बहन के रोल में इस वेब सीरीज में नजर आने वाली है। कहानी की शुरुआत में जो काफ़ी अच्छी इंटरेस्टिंग स्टोरी आपको देखने को मिलने वाली है, लेकिन बीच में आपको ये भी देखने को लगता है कि जैसे कि टिंकू की बुआ जो है जो कि अलग अलग तरह से बातें करती है, इनकी इस वेब सीरीज के इस पार्ट में आपको डबल मीनिंग वाली बातें भी देखने को मिलने वाली है। लेकिन दूसरी तरफ जो पूनम जो होती है उसकी अभी एंट्री ही यानी कि एक तरह से वेब सीरीज में होती है। अब ये तो आने वाले एपिसोड में पता चलेगा कि पूनम का किरदार क्या रहता है, क्या वो एक योगा टीचर बनती है या फिर वो लोगों को यानी कि सेक्स एजुकेशन देने की कोशिश करती है, इसके बारे में पूरा का पूरा भी सस्पेंस बना हुआ। लेकिन दूसरी तरफ बात की जाए प्राजक्ता दसानी के बारे में तो अभी तक जो वो भी यानी कि टिंकू की जो वाइफ है सुहागरात मनाने में कामयाब नहीं हो पाई। लेकिन दूसरी तरफ टिंकू की वाइफ जो है उनको अलग अलग टिप देने की कोशिश करती है, क्योंकि कहानी में आपको ये भी देखने को मिलता है कि जब टिंकू जो है अपनी पत्नी के पास जाता है, सुहागरात मनाने की कोशिश करता है, तो उनका पलंग जो है टूट जाता है और घर वाले सारे के सारे काफ़ी खुश हो जाते हैं और वहाँ पे आ जाते हैं और सबको ये लगता है कि इस बार जो टिंकू ने इनकी झंडे गाड़ दिए और वो अपनी सुहागरात मनाने में कामयाब हो गया। लेकिन फिलहाल दोस्तों इस तरह से कुछ भी कामयाब भी टिंकू को नहीं मिलने वाली है। और जिस तरह से सिनेमा प्राइम वाले इस वेब सीरीज के सेकंड पार्ट को इनकी इसको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, काफ़ी एक तरह से यानी कि हॉट और बोल्ड इनकी एक तरह से पार्ट बनाए, क्योंकि पहला एपिसोड और सेकंड एपिसोड की जो कहानी आई थी उसमें ये देखने को लगा था कि एक तरह से सेक्सी ड्रामा कॉमेडी होने वाली, लेकिन जो अभी इसका थर्ड पार्ट जो लॉन्च किया गया इसमें कुछ भी आपको देखने को नहीं मिलने वाला, बल्कि वेब से पूरे इनकी हॉट रोमांटिक सीनों से भरपूर है। और इस तरह वेब सीरीज में आपको याद होगा कि कियारा आडवाणी की एक वेब सीरीज आई थी जिसमें उन्होंने काफ़ी ज़्यादा नहीं कि जब वो एक चीज़ को यूज़ कर लेती है तो काफ़ी ज़्यादा आनंदित हो जाते हैं। उसी तरह से टिंकू की वाइफ की भाभी जो है वो भी एक उसी तरह का इंस्ट्रूमेंट ले लेती है और अपने पास लगा लेती है और काफ़ी ज़्यादा नहीं कि जो रोमांचित हो उठती है। और दूसरी तरफ टिंकू की वाइफ जो है अब दोबारा फिर से टिंकू के पास दूध लेके आती है और टिंकू को बोलती है कि तुम तैयार हो, तो टिंकू कहता है मैं तो बिल्कुल तैयार हूँ, और लेकर तुम तैयार हो या नहीं हो अभी इसके बारे में कुछ बताया नहीं गया क्योंकि ये तो आने वाले एपिसोड में पता चलेगा। बाकी वेब सीरीज की बात करें तो ऑलमोस्ट स्टोरी काफ़ी अच्छी बनाई गई है और बात की जाए अगर हॉट रोमांटिक सीनों की तो वो भी आपको काफ़ी अच्छे देखने को मिलने वाले, लेकिन डबल मीनिंग के जो बात की जाए तो इस बार जो आपको काफ़ी सारी ऐसी बातें सुनने और देखने को मिलने वाली है। तो ये थी छोटी सी अपडेट इस वेब सीरीज के बारे में, आशा करते हैं आपको अच्छी लगेगी। अगर दोस्तों आपने पहले का एपिसोड नहीं देखा तो आप जो है इस वेब सीरीज के सिनेमा प्राइम में जाके इस वेब सीरीज को देख सकते हैं और सेकंड एपिसोड को भी देख सकते हैं। तो मैं लेता हूँ आपसे अलविदा, मिलता हूँ बहुत ही जल्दी, तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।